दोस्तों जब भी फुटबॉल का वर्ल्ड कप सुरू होता है भारते या तो मेसी की अर्जेंटिना को सपोर्ट करने लगते हैं या फिर रोनाल्डो की पुर्तुगाल को हम भारतियों का सपना भी है कि हमारी नेशनल फुटबॉल टीम सीपा में खेले लेकिन हम रेंकिंग के इसाब से दुनिया में सतक लगाए बैटे हैं लेकिन हालात हमेशा से इतने बुरे नहीं थे हम दुनिया की बड़ी से बड़ी टीम को टकर दे कर उन से गोल्ड मेडल ची जानेंगे सब कुछ लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले हम आप सभी से पूछना चाहेंगे कि आपका फेवरेट फुटबॉलर कौन है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए और हाँ अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और यह बेल आ इतनी कैसे बदल गई कि कुछ ही सालों में जापान और साउथ कोरिया को हरा कर दो इंटरनेशनल गोल्ड मेडल जीत लिए तो आखिरकार हुआ क्या उन 11 सालों में जिसे हम आज भी भारती फुटबॉल टीम का स्वर्णिम काल कहते हैं भारत को एक छोटी मोटी टीम से उन्युवेसिटी फुटबॉल टीम का हिस्सा बने जहां वो 11 हंटर्स नाम की टीम के साथ खेला करते थे अब्दुल रहीम ना सिर्फ खेलने में बलकि पढ़ने में भी अच्छे थे उन्हें पढ़ने का जबर्दस्त सोकता जिसके बाद उन्होंने ग्रेजुएशन की और स्कूल टीचर बन गए अब यहां तक आपको कहानी बड़ी बोरिंग और अजीव लग रही होगी लेकिन आप यहां से भारतिय फुटबॉल टीम का सुनहरा काल सुरू होने वाला था अब्दुल रहीम ने लगबग 30 साल के उमर में फुटबॉल सिकाना शुरू किया 1939 में हैदराबाद फुटबॉल असोसियेशन की स्थापना हुई और सीव कुमार लाल नामक पुलिस ओफिसर वहां के प्रेजिडेंट बने जिसके बाद उन्होंने हैदराबाद सिटी पुलिस या सिटी अफगान्स नामक फुटबॉल टीम की स्थापना की हैदराबाद नवाब के समय हैदराबाद सिटी पुलिस नामक फुटबॉल टीम हैदराबाद की सबसे प्रभावसाली टीम थी उस समय भी अबदुल रहिम कमर कलब नाम के फुटबॉल टीम के साथ फुटबॉल खेला करते थे 1942 यानि कि लगबग 33 साल के उम्र में अब्दुल रहीम को हैदराबाद फुटबोल असोसियेशन का सेकेटरी बनाया गया। कुछ दिनों के अंदर ही अब्दुल ने नोटिस किया कि उस समय जादातर भारती खिलाडी अंग्रेजों के अंग्रेजी अंदाज यानि स्टाइल में खेला करते थे। 1943 में अब्दुल रहीम हैदराबाद सिटी पुलिस के कोच बनने के बाद टीम को नए तरीके से खेलना सिखाया और उसका असर यह हुआ कि कुछ ही महिनों में हैदराबाद की टीम ने बेंगलूरू और बंगाल जैसी बड़ी टीमों को हरा कर एस गोल्ड कप हासिल किया। 1947 में दिलाई गई। 1947 से 48 तक रहीम एक प्रसिद्ध कोच बन चुके थे। जिसकी वज़े से 1950 में अब्दुल रहीम को भारती नेशनल फुटबोल टीम का कोच बनाया गया। अब यहां से सुरू हुआ भारती फुटबोल टीम का सुनहरपल। 1991 में नई दिल्ली में पहला आईसियन गेम्स हुआ जिसमें जवारलाल नहरू की उपस्तिती में भारती फुटबोल टीम ने इरान को हरा कर एसियन गेम्स का फुटबोल गोल्ड मेडल हासिल कर लिया। 1952 का वक्त आया भारती फुटबोल टीम ओलम्पिक खेलने के लिए फिल्लेंड पहुची। मगर भारत की यहां यूगोसलाविया की हातों बुरी तरह से हार हुई। इसका कारण बताया गया कि उस समय भारती टीम बिना जुतों के ही फुटबोल खेला करती थी। अब यहां एसिया या भारत में ठीक था मगर फिल्लेंड में थंड बहुत ज़दा होती है और ऐसे थंड में बिना जुतों के फुटबोल खेलना बहुत मुश्किल था और यह तो आप भी समझ सकते हैं सर्दियों में बिना जुते के फुटबोल खेलना कितना दर्दनाक र उस वक्त रहीम ने भारती खिलाडियों के हारी वे मन को अगले गेम में अच्छे से खेलने को प्रेरिद किया। असर ये हुआ कि 1956 के ओलम्पिक्स में इंडिया ने ओस्ट्रिलिया को हरा कर एसिया की पहली टीम बनी जो ओलम्पिक्स के सेमी फाइनल तक पहुची। ऐसे ही भारत ने 1958 तक एसिया कप में चोथा पायदा नासिल किया। अब्दुलरहीम एक चैनिस मोकर थे। जिसकी वज़े से धीरे धीरे अब्दुलरहीम की सहत खराब हो रही थी। 1962 का वक्त आया और इस बार एसियान गेम्स इंडोनेसिया के जकार्टा सहर में था। बगर कुछ राजनिति कारणों की वज़े से इंडोनेसिया की सरकारे इसराइल और तायवान की टीम को इंडोनेसिया में आने की वीज़ा नहीं दिया। लेकिन भारती फुटवल टीम ने वहीं रुक कर खेलने का फैसला किया बट इसकी वज़े से हुआ ये कि भारती टीम को स्टेडियम तक कहुचने है के बीच में बारी पत्रहाओ का सामना करना पड़ा हालात इतने खराब हुए कि इंडियन टीम को होटल के बजाए बस के अंदरी रुक कर रात बितानी पड़ी बस में सोकर ही खेलने जाना पड़ा था भारत का पहला मेच साउथ कोरिया के साथ हुआ दूसरा मेच थाइलेंड के साथ और तीसरा मेच जापान के साथ हुआ उस वक्त हालात इतने खराब تھے कि भारती टीम को वहां किसी भी जगह पर भारत का जंडा लहरान ओत दूर की बात एवन भारत का रास्ट्रगान गाना भी मुश्किल हो गया था भारते टीम किसी भी मेच में खेलने जाती तो उस स्टेडी में उपस्तित हजारों लोग भारते खिलाड़ियों पर चिलाते या मजाक उडाते थे ऐसे वक्त में अबदुर रहीम मेच सुरू होने से पहले और मेच खत्म होने के बाद या फिर मेज के बीच में हुए ब्रेक में सारे मेंबर्स को इकटा कर ड्रेसिंग रूम में रास्ट गान गाया करते थे ताकि टीम में हिम्मत बनी रहे भारते टीम जापान को हरा कर सेमी फाइनल में पहुँची लगातार मेच खेलने की वज़े से टीम में थकान और इंजरी बढ़ रही थी रहीम ने टीम के मेंबर्स में कुछ फेर बदल किया और फिर भारत ने दक्सिनी वियत नाम से सेमी फाइनल जीता फाइनल का वक्त आया और उस रात टीम सोई नहीं थी अब्दूल रहीम उस समय कैंसर से जूज रहे थे रात के समय वो टीम को जगारता की सड़को पर ले गए और कहा कि कल आप लोगों से मुझे एक तोहफा चाहिए कल आप मुझे सोना जीत कर ला दी जिए रहीम कोचिंग के साथ साथ टीम को मोटिवेट करने में माहिर थे अगले दिन मेच हुआ और भारतिये और भारत के ठकेवे खिलाडियों ने भी साउथ कोरिया को हरा कर गोल्ड मेडल जीत लिया फाइनली भारतिये टीम सोना लेकर वापस लोटी दो महीने के बाद लगबग 53 साल के उमर में रहीम को कोच का पद छोड़ना पड़ा रहीम की सहत दिन बदिन ज्यादा से ज्यादा खराब हो रही थी बीच रात में बुरी तरह से खासा करते थे अनके शरीर में बुरे दर्द की वज़से कुई दिनों तक उनका सरीर शुकूट जाता था रहीम ने एक इंटर्यूव में सुझाओ दिया कि भारती टीम को एक नए तरीके से खेलने की जरूरत है हमारे खेलने की निती को बदलना होगा ताकि हम नए तरीके से खेल पाए अलग-अलग टीम के साथ अलग-अलग तरीके से कोसिस करनी चाहिए ताकि हम सही तरीके से सीखते रहें कुछ दिनों में रहीम की सहथ बुरी तरीके से खराब होने लगी एक लोकल डोक्टर ने रहीम को लंग कैंसर बताया और कुछ दवायां दी मगर उनकी हालत बद से बत्तर होती चली गई आखिर में उन्हें मुंबई के पृषिद टाटा होस्पिटल में ले जाया गया मगर वहां के डोक्टर्स ने भी बताया कि वहां ठीक नहीं हो सकते वहां उन्होंने अपनी जिंदिगी के आखरी 6 महीने बेड़ पर ही बिताये 1964 में इंडिये के नए कोच अलवर्टो फर्नांडो किसी काम से ब्राजील गए वहां उन्होंने देखाया कि जो तकनीक अब्दुल रहीम 1956 में सिखाया करते थे अब वहीं टेकनीक ब्राजील सीखना सुरू कर चुका है इसमें कोई संका नहीं है कि कोचिंग गरी में रहीम अपने समय से काफी जदा आगे थे अब्दुल रहीम की बाव पी का आपको फिल्म मेदान में देखनी को मिल रही है जिसमें अब्दुल रहीम का किरदार अजे देवगन्नी भा रहे हैं और जिस किसी को भी लगता है कि सिग्रेट से कुछ नहीं होता कि एक फेसन सिंबल है उसे ये जरूर दिखाईए दोस्तों क्या होता अगर अब्दुल रहीम आज भी जिन्दा होते कमेंट करके हमें जरूर बताईए वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगाओ तो लाइक और सेर करना ना भूले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों जल्दी मिलेंके नई वीडियो के साथ अगर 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 वीडियो के नमस्कार